दोस्तों, यदि आपके पास भी पुराना, फटा पुराना आपके पास voter ID card है, आपकी फोटो बहुत ही भद्दी है, बहुत ही पुरानी है, या आप mobile number add करना चाहते हैं, फोटो change करना चाहते हैं, या किसी भी प्रकार की आपके voter ID card में correction करना चाहते हैं, तो आज मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा। आप अपने voter ID card में घर बैठे ही correction कर सकते हैं, जैसे कि नाम, पता, photo, mobile number, email ID आदि वगैरह change कर सकते हैं। क्योंकि ज़्यादातर आप सभी लोगों को पता है voter ID card काफ़ी पुराना जो मॉडल है, काफ़ी खराब लगा लगा करता था, लेकिन सरकार ने इसे अपडेट किया है। आप एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से इंटरफेस voter ID card दिया गया है, जैसे आप पीवीसी कार्ड में मंगवा भी सकते हैं प्रिंट करके, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। अभी आप अगर voter ID card अपने पीवीसी कार्ड में बनवाना चाहते हैं तो उसका प्रोसीजर क्या है, कैसे आप आवेदन करेंगे, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखे है, आप उसे देख सकते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है voter ID card correction का है, जैसे कि नाम, पता, date of birth, photo, email ID या मोबाइल नंबर, इन सभी को आप online घर बैठे ही change कर सकते हैं। तो आज हम आपको पूरा लाइव करके दिखाने वाले हैं, तो वीडियो पर बने रहें। पूरा डिटेल जानने के लिए मैं ले चलूंगा आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको आ जाना है कंप्यूटर स्क्रीन पर और आपको सबसे पहले वोटर आईडी ही सर्च कर देना है, कुछ आपको नहीं करना है। केवल वोटर आईडी सर्च करेंगे, आपको एनवीएसपी का एक वो website मिलेगा, एक मिलेगा voter portal dot E C E C I dot G O V dot in. तो आपको इसी वाले पोर्टल पर आ जाना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने voter E C I dot G O V dot in की ऑफिशियल website का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। आप देख सकते हैं इंटरफेस पूर्णतः change हो चुका है, सरकार ने इस पर काफी काम किया है और इसको अब एक एडवांस लेवल तक का पहुंचा दिया है। तो यहां पर देखिएगा अलग अलग form है। अगर आप नया voter ID card बनाना चाहते हैं उसके लिए form 6 भरना होता है, अगर correction करना है तो form 8 फिल करना होता है। और भी बहुत सारे form है, सबके अलग अलग काम है। तो आज मैं बात करूंगा form 8 फिल करने का, मतलब voter ID correction का। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले इस website पर आने से पहले अगर आप पहली बार विजिट करें कर किया है आपने, तो यहाँ पर आपको एक यूजर आईडी और पासवर्ड बनाना होता है। इसके लिए साइन अप बटन आपको दिख रहा होगा, इसी पर क्लिक करना होगा और आपको यहाँ पर आवेदन करके अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना है। सबसे पहले आपको अपना mobile number डालना है, ईमेल आईडी यहाँ पर ऑप्शनल है, कैप्चा डालेंगे, सेंड ओटीपी कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डाल करके आप यहाँ पर कंफर्म करेंगे, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। फिर से आपको मेन पोर्टल पर आना है, मतलब लॉगिन वाले पोर्टल पर, और लॉगिन वाले पोर्टल पर आने के बाद यहाँ पर आपको लॉगिन बटन देख रहा है, इस पर क्लिक करना है। आपने जो भी mobile number डाला था वो डालना है, पासवर्ड जो आपने बनाया था वो डालकर, कैप्चा डालकर रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। मेरे पर ओटीपी आ चुका है, मैं यहाँ पर ओटीपी डालकर वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक करूंगा। जैसे आप ओटीपी डालकर वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक करेंगे, आपका पोर्टल खुलकर आ जाएगा। आपको correction करने के लिए, voter ID correction के लिए form 8 फिल करना होगा, तो फिल form 8 पर क्लिक करना है।
अब यहाँ से आपसे पूछा जाता है कि आप अपने वोटर आईडी खुद के करेक्शन करना चाहते हैं या किसी फैमिली मेंबर का करना चाहते हैं। तो मुझे सेल्फ पर क्लिक करना है क्योंकि मैं खुद का ही अपना voter ID card correction करना चाहता हूं। और आपका यहाँ पर इपिक नंबर मांगा जाएगा दोस्तों। इपिक नंबर होता है voter ID card number. आप अपना वोटर आईडी उठाइएगा पुराना वाला, वहां पर एक नंबर दिया होगा, उस नंबर को यहाँ पर इंटर करके सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब आपका voter ID card हो सकता है एक या दो आपके पास इशू हो, तो आपको ध्यान देना, आप अपनी डिटेल चेक कर लें, जो भी आपकी करेक्ट डिटेल हो उस पर ओके करना है और आपको यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपके सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट पेज खुलकर आएगा। यहाँ से आपसे पूछा जाता है किस लिए आवेदन करना चाहते हैं। पहला ऑप्शन आ रहा है शिफ्टिंग ऑफ रेसिडेंट, मतलब कि अगर आप किसी एक एड्रेस पर रहते थे और दूसरे एड्रेस पर रहने लगे हैं, मतलब voter ID card में आप चेंजमेंट कराना चाहते हैं एड्रेस को, तो आप पहला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। दूसरे की बात करें correction of entries in existing electoral roll, मतलब कि अगर आप कोई करेक्शन कराना चाहते हैं जैसे नाम पता वगैरह, जो आज का हमारा टॉपिक है, तो सेकेंड आपको चूज करना है ऑप्शन, तो मैं इसी को चूज करूंगा और ओके पर क्लिक कर दूंगा। तो ये देखिए आपका यहाँ पर स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और आपका जो भी असेंबली पड़ती होगी वो ऑलरेडी यहाँ पर सेलेक्ट होकर आ जाएगी और आपको आना है नीचे। बी ऑप्शन में दोस्तों आपका नाम दिखेगा, आपका एपिक नंबर दिखेगा। अब यहाँ पर क्या क्या आप चेंजमेंट कराना, जैसे Aadhaar detail, please tick the appropriate box. Aadhaar number अगर आप यहाँ पर देना चाहते हैं तो दे दें, और सेल्फ mobile number देना चाहते हैं तो वो भी आप देंगे, फादर का वगैरह डिटेल अगर देना चाहते हैं तो आप दे दें, हालांकि ये ऑप्शनल है। आपको थर्ड ऑप्शन पर आना है। थर्ड पर ऑलरेडी सी ऑप्शन पर करेक्शन ऑफ एंट्रीज का ऑप्शन सिलेक्ट होगा। अब इंपॉर्टेंट एक पेज और आएगा आपको नीचे, application for correction of entries. आप क्या क्या चेंज करना चाहते हो वो यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। जैसे कि यहाँ पर आप क्या क्या चेंज कर सकते हैं, अपना नाम, अपना जेंडर, अपनी date of birth, relation type, relative names, address, mobile number और फोटो, ये सारी चीजें चेंज की जा सकती हैं। लेकिन यहाँ पर एक रिस्ट्रिक्शन है, मैक्सिमम आप एक साथ चार चीजें ही सिलेक्ट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, मतलब कि या नाम या मतलब कुछ चार चीजें आप चेंज कर सकते हैं, mobile number, एड्रेस, फोटो या नेम, या कुल मिलाकर जो भी डिटेल उनमें चार ही आप चेंज कर पाएंगे। इसके बाद आपको जो भी चेंज करना उसको सिलेक्ट करके नीचे आना है। अब आपको यहाँ पर डिक्लेरेशन देना है, आपका डेट पड़ा होगा, अपने प्लेस का नाम यहाँ दे देना है और ये कैप्चा डालकर यहाँ पर प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करना है। ध्यान ये रखना है दोस्तों, सपोज that अगर आप कोई भी चेंजमेंट करना चाहेंगे, सपोज that कोई वैलिड चेंज करना चाहते हैं डेट ऑफ बर्थ, तो उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट यहाँ अपडेट करना होगा। सपोज that आप डेट में आप जो भी ओरिजिनल डेट ऑफ बर्थ रखना चाहते हैं, आप अपना birth date of birth select करने के लिए अपना बर्थ ऑफ सर्टिफिकेट अपडेट करें, adhar card अपडेट करें। तो आपको वैलिड चीज चेंज करने के लिए वैलिड एड्रेस की जरूरत पड़ेगी, वैलिड दस्तावेज की भी आवश्यकता पड़ेगी, इसका विशेष ध्यान रखें। तो मुझे यहाँ पर अपडेट नहीं करना था, मुझे आपको केवल प्रोसीजर बताना था।
बहुत ही आसान है, मैंने सारी चीज़ हालांकि कवर कर दी है, सिर्फ फाइनल सबमिट करने करने को बाकी है जो मुझे नहीं करना था। तो आप ऐसे घर बैठे ही अपने voter ID card में करेक्शन कर सकते हैं। आप voter ID card को नया भी मंगवा सकते हैं पीवीसी कार्ड में, उसका मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। वीडियो अगर आपको हमारा पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछेगा। दोस्तों अगर आप जीके से रिलेटेड, पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी चैनल देख रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा जीबीएस स्टडी नाम का एक यूट्यूब पर चैनल है जिस पर आपको पढ़ाई से रिलेटेड वीडियो डाले जाते हैं, तो आप उसे एक बार ज़रूर जाकर विजिट करें और उसे सब्सक्राइब करें, साथ साथ उनका सपोर्ट करें। तो आज का जो टॉपिक था वो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को हमारे जरूर लाइक शेयर जरूर करें और helpinhindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। Thanks for watching.